राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में पिछले 15 साल के सौंध के बाद बड़े स्तर पर खनिज के भंडार मिले हैं। कुल क्षेत्र खनिज गोल्ड एसोसिएटेड मिनरल का कंपोजिट लाइसेंस प्रस्तावित है, जिसका प्रपोजल केंद्र और राज्य सरकार को भेजा गया है। जल्द ही सोने की खान की सरकार नीलामी करेगी और इस सोने की खान के आसपास करीब 5000 स्थानीय लोगों को रोजगार भी मिलेगा।
राजस्थान के बांसवाड़ा को वैसे तो सौ टापुओं का शहर कहते हैं, लेकिन इन दिनों चर्चा है कि बांसवाड़ा अब सोने वाले शहर के नाम से जाना जाएगा। तो बांसवाड़ा के अंदर में काफी टन यहाँ पर सोने की है वो खदान यहाँ पर मिली गई है। केंद्र सरकार की ओर से लगातार शोध किया जा रहा था। इसके बाद केंद्र में ये साफ हो गया है कि बांसवाड़ा जिले के जो घाटोल विधानसभा क्षेत्र है वहां पे भूकिया करके जो गांव है वहां के अंदर में जो सोने का है वो बड़ी मात्रा के अंदर में भंडार मिले। तो हमारे साथ के अंदर में है खनन विभाग के अधिकारी हैं, उनसे जानते हैं कि कितना सोने का भंडार मिला। सर, कितना सोने का भंडार मिला है?
इसमें लोहा सोने का जो अयस्क होता है उसका लगभग 113.5 मिलियन टन के भंडार मिले हैं, गोल्ड खनिज गोल्ड का अयस्क। और दूसरा है कॉपर का है एक लाख चौहत्तर हजार एक सौ चौवालीस टन का, और निकिल है इसकी नौ हजार सात सौ आठ टन। कोबाल्ट एक विशेष खनिज होता है उसका भी लगभग तेरह हजार पाँच सौ चालीस पाँच सौ चौरानवे टन के भंडार प्रमाणित किए गए हैं पूर्व शोध कार्य करने वाली कंपनियों द्वारा और भारत सरकार से अप्रूव कंपनियां थी। और इसके पश्चात सारी प्रमाणीकरण होने के बाद खनिज गोल्ड होने की प्रमाणीकरण होने के पश्चात ई नीलामी की कार्रवाई हेतु माननीय मुख्यमंत्री महोदय के निर्देशानुसार अतिशीघ्र इनकी सर्वेक्षण कार्य करके खनन पट्टा ई ऑक्शन हेतु प्रस्ताव निदेशालय और सरकार को भेजे गए हैं।
सर, ये जो नीलामी है कब तक होगी? सर?
लगभग इसमें एक माह या उससे थोड़ा अधिक समय लग सकता है।
सर, ये कितना एरिया है जहां पर ये जो मिले हैं, जो भंडार मिले हैं सोने के हुए?
हाँ, सोने का इसका लगभग 9.4 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये गोल्ड का और एसोसिएट मिनरल्स का एरिया फैला हुआ है।
सर, इसके जो आसपास के जो लोग रहते हैं उनको इससे क्या फायदा मिलेगा?
हम्म।
क्या रोजगार वगैरह का आ, कुछ सरकार इसके अंदर में सहायता करेगी लोगों को?
इसमें राज्य सरकार के रूल्स के अनुसार 50% लोकल स्थानीय लोगों को इसमें रोजगार उपलब्ध होगा, नियमानुसार ही कंपनी करेगी वो।
देखिए, बांसवाड़ा के अंदर में काफी मात्रा के अंदर में भंडार मिले, ऐसे के अंदर में सरकार, केंद्र सरकार हो राज्य सरकार, दोनों को यहाँ पर है राजस्व मिलेगा, साथ ही वहां पर स्थानीय लोगों को रोजगार भी मिलेगा। चर्चा यह है कि करीब वहां पर चार से पांच हजार लोगों को यहाँ पर रोजगार मिलेगा, ताकि लोगों को पलायन की जो स्थिति है वो भी यहाँ पर कलम खत्म हो जाएगी। और खास बात तो यह है कि सोने के भंडार से राजस्थान की सरकार हो या फिर केंद्र की सरकार, दोनों ही इससे मजबूत होगी। साथ ही बांसवाड़ा का नाम भी सोने की तरह चमकेगा। कैमरा पर्सन के साथ केंद्र में सच बेधड़क के लिए किशन सेन, बांसवाड़ा।